StudyIQ IAS, अब तैयारी हुई अफोर्डेबल।
नमस्कार दोस्तों। दोस्तों I am sure कहीं ना कहीं आपने न्यूज़ में COP27 के बारे में सुना होगा, जिसके बारे में मैं आपसे डिटेल से चर्चा करूंगा। बेसिकली ये क्लाइमेट चेंज से रिलेटेड है और जिसके अंदर 200 से ज़्यादा कंट्रीज पार्टिसिपेट कर रही थी। सोच के देखिए, एक ऐसे इवेंट में जहां पर 200 से ज़्यादा कंट्रीज पार्टिसिपेट कर रही हैं, वो कितना ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है। अब प्रॉब्लम क्या हो रहा था, पिछले दो हफ्ते से ऐसा लग रहा था कि ये जो पूरा समिट है COP27 ये बेकार चला जाएगा, क्योंकि किसी प्रकार का जो एग्रीमेंट है वो नहीं हो पा रहा था। लेकिन let me tell you, कल अचानक से एक बहुत Historic Deal बताया जा रहा है। ये आप देख सकते हो, COP27 summit strikes historic deal to fund climate damages. तो इसके बारे में हम डिटेल से जानेंगे, स्क्रैच से समझाऊंगा, सब कुछ आपको समझ में आ जाएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं, लेकिन उसके पहले ध्यान रखिएगा दोस्तों, अगर आप यूपीएससी की तैयारी कर रहे हैं, आपके पास अच्छा मौका है हमारे साथ जुड़ने का, क्योंकि बेस्ट एजुकेटर से आप इस पूरे प्रिपरेशन कर सकते हैं। इसकी फाउंडेशन से आपको हमारे वेबसाइट और ऐप पर जाना है और कोड इस्तेमाल करना है अंकित लाइव, ताकि पूरा कोर्स आपको सबसे कम दाम पर मिल सके। इसके अंदर आपको Live Classes दिए जाते हैं, मेंटरशिप मिलता है, मतलब कभी भी कोई प्रॉब्लम हो आप अपने मेंटर से पूछ सकते हो, हैंड रिटन नोट्स दिए जाते हैं, टाइम सेव हो। इसके साथ साथ आंसर राइटिंग प्रैक्टिस कराई जाती है आपके मेंस के exam के पर्सपेक्टिव से, क्योंकि वहीं से आपकी रैंक बनी है। इसके अलावा अगर आप एमसीक्यूज अटेम्प्ट करना चाहते हैं तो मेरे इंस्टा पेज पर ज्वाइन कर सकते हैं, वहां पर स्टोरीज में जितने भी एमसीक्यूज हैं उसको आप अटेम्प्ट कर पाएंगे। चलिए शुरुआत करते हैं, लेकिन सबसे पहले तो हमें यह समझना है कि ये कॉप है क्या। देखो, कॉप का मतलब होता है कॉन्फ्रेंस ऑफ पार्टीज। देखो, इसको समझने के लिए मैं आपको ले चलता हूं 1992 के समय। ये अगर आप पिक्चर देखोगे, 1992 के समय एक समिट हुआ था, एक बहुत ही बड़ा समिट था, इसको कहा जाता है अर्थ समिट, ठीक है। और ये हुआ था रियो डी जेनेरियो, जो कि ब्राजील में है। ये हुआ था थर्ड से लेकर 14 जून 1992। एक्चुअली 1992 के पहले आप देखेंगे कभी-कभी कुछ-कुछ समय जो क्लाइमेट चेंज से रिलेटेड मुद्दे हैं उसको उठाया जाता था अलग-अलग समिट में, लेकिन वो सारी चीजों को एक साथ कल्मिनेट कर दिया गया। और फाइनली यहां पर आप देख सकते हो United Nations Conference on Environment and Development, और इसको बोला गया U N F triple C, United Nations Framework Convention on Climate Change. ये एक प्रकार का जो है हमेशा से एक रोल बन गया कि इन्हीं के द्वारा जो भी क्लाइमेट चेंज से रिलेटेड चीजें चेंज की जाएंगी, क्या करना है, क्लाइमेट चेंज से कैसे निपटना है, वो सब कुछ इनके द्वारा किया जाएगा। और आप देख सकते हो फाइनली ये फोर्स में आया 21 मार्च 1994 को। ये समिट तो 1992 को हुआ था, लेकिन क्योंकि यहां पर जो कंट्रीज हैं वो सिग्नेटरी बनते हैं, फाइनली आप देख सकते हो कि 197 कंट्रीज जो हैं वो रेटिफाई कर दिया उन्होंने। और यहां पर आप देख पाएंगे कि इसका जो मेन मकसद था वो यही था कि क्लाइमेट चेंज से कैसे निपटना है। तो एक्चुअली क्या है कि यहां पर जितने भी कंट्री सिग्नेटरी हैं वो हर साल मीट करते हैं, हर साल मिलते हैं। तो जब वो मिलते हैं उसी को कहा जाता है कॉन्फ्रेंस ऑफ पार्टीज, कॉप। तो COP27 का मतलब हुआ ये 27।
कॉन्फ्रेंस ऑफ पार्टीज है, हर साल जो मिलते हैं ये ट्वेंटी सेवेंथ है और इस साल आप देख सकते हो 200 से ज्यादा कंट्रीज पार्टिसिपेट कर रही हैं। और ये बेसिकली कहां पर हुआ है आपको ध्यान रखना है एग्जाम पर्सपेक्टिव में, इजिप्ट के इजिप्ट के अंदर एक शहर है, एक जगह है जिसका नाम है शर्म अल शेख। अब इसकी भी जो लोकेशन है दोस्तों बहुत इंपॉर्टेंट है, आपके एग्जाम पर्सपेक्टिव से ध्यान रखिएगा। ये मैं बात कर रहा हूं अरब देश आपको देखने को मिल रहा होगा, यहां पर इसराइल है, राइट। तो ये अगर आप देखोगे ये इजिप्ट रहा और इजिप्ट का जो सिनाई पेनिनसुला है, ये आप देख रहे हो ना, ये जो पेनिनसुला है जो कि आपको याद होगा इसराइल और इजिप्ट का जब वॉर हुआ था तो इसराइल ने यहां पर इसको कैप्चर कर लिया था, फिर यहां पर इससे हट गए, पीछे चले गए और ये इजिप्ट के हाथों में आ गया। तो ये सिनाई पेनिनसुला अगर आप देखोगे यहीं से जो सुएज कैनाल है वो भी गुजरता है। ये आप देख सकते हो रेड सी है और रेड सी को कनेक्ट करता है मेडिटेरेनियन सी के साथ सुएज कैनाल, ये आप देख पाएंगे। तो यहां पर अगर आप देखोगे जो सिनाई पेनिनसुला है उसके एकदम सदर्न टिप पर यहीं पर देखने को मिलेगा शर्म अल शेख और शर्म अल शेख में ही ये जो कॉन्फ्रेंस ऑफ पार्टीज है ट्वेंटी सेवेंथ वाला वो आपका चल रहा है। इनफैक्ट मैं आपको दिखाता हूं भारत का भी जो पूरा स्टेज है, जो जो पोडियम है वो आप देख पाएंगे यहां पर लगाया गया था और, और यहां पर जो थीम दिया गया, जो हमारे द्वारा यहां पर कोट किया गया था वो था लाइफ, लाइफस्टाइल फॉर एनवायरनमेंट। आपको याद होगा प्राइम मिनिस्टर मोदी जी ने इसको बोला था और जो हमारे एनवायरनमेंट मिनिस्टर हैं भूपेंद्र यादव, उन्होंने इसके अंदर पार्टिसिपेट किया। तो बेसिकली कहने का मतलब मेरा यह है कि पिछले दो हफ्ते से लगातार ये समिट चल रहा था। इनफैक्ट इस समिट को दो दिन के लिए और एक्सटेंड करना पड़ गया। जी हाँ, प्रॉब्लम इतनी आ गई थी कि होर ऐसा लग रहा था कि क्लाइमेट चेंज से निपटने के लिए ऐसा कोई कोई भी डील अटैच नहीं हो पाएगा, कोई भी डील पर हम नहीं पहुंच पाएंगे। लेकिन फाइनली दो दिन के लिए इसको और एक्सटेंड करना पड़ा और इसकी वजह से आप कह सकते हैं यहाँ पर चीजें हो पाई हैं। इनफैक्ट यहाँ पर इसके बारे में मैं आपको बताऊं उसके पहले ही ध्यान रखिएगा, इस साल का जो थीम था, इस थीम का नाम क्या है, the implementation COP. Implementation COP मतलब कि पिछले साल जो कॉप 26 हुआ था वो हुआ था ग्लासगो में और उसमें प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी जी ने भी पार्टिसिपेट किया था पिछले साल। तो ग्लासगो में ये जो समिट हुआ था उसमें जो जो हमने कमिटमेंट रखा और उसके पहले वाले कॉन्फ्रेंस ऑफ पार्टीज में जो कमिटमेंट रखा उसको यहां पर इंप्लीमेंट किया जाए, क्योंकि प्रॉब्लम सबसे ज्यादा यही आता है कि यहां पर हम फंड तो ले आते हैं, बहुत सारी चीजें कह देते हैं, लेकिन उसका इंप्लीमेंटेशन नहीं हो पाता है। और यही थीम इस साल का यहां पर रखा गया था। अब मैं यहां पर आता हूं कि एग्जैक्टली हुआ क्या, ये Historic Deal क्यों बताया जा रहा है। देखिए, जो कंट्रीज हैं जिन्होंने यहां पर पार्टिसिपेट किया, फाइनल में जाकर उन्होंने एक एग्रीमेंट को अचीव करने की कोशिश की। और ये एग्रीमेंट क्या था? एग्रीमेंट सिंपल सा ये है कि जो गरीब देश हैं जो कि एक्सट्रीम वेदर से जूझ रहे हैं, स्पेशली जो आइलैंड देश हैं, पैसिफिक ओशन में आपने देखा होगा बहुत सारे छोटे-छोटे आइलैंड नेशंस हैं, मार्शल आइलैंड हो गया, इस तरह के बहुत सारे आपको देखने को मिलता है, माइक्रोनेशिया के अंदर बहुत से आइलैंड्स हैं, राइट। तो वो जो आइलैंड्स हैं वो क्या हो रहे हैं, धीरे-धीरे डूब रहे हैं। क्यों डूब रहे हैं? क्योंकि क्लाइमेट चेंज हो रहा है। क्लाइमेट क्यों चेंज हो रहा है? क्योंकि बहुत से देशों ने, जो डेवलप्ड देश हैं आज के डेट में, उन्होंने कई सारा कार्बन डाइऑक्साइड रिलीज कर दिया है, जो ग्रीन हाउस गैस हम जिसको कहते हैं वो रिलीज कर दिया है, जिसकी वजह से जो पूरी पृथ्वी है वो और ज़्यादा गर्म होते जा रही है और जितना ज़्यादा गर्म होगी ग्लेशियर्स पिघलते जाएंगे और जो सी लेवल है वो बढ़ता जाएगा, और सी लेवल बढ़ेगा तो सबसे ज़्यादा खतरा उन गरीब देशों को होगा, उन छोटे-छोटे आइलैंड कंट्रीज़ को होगा जो इससे निपटने में न, जो है का, कामयाब नहीं हो सकते, क्योंकि एक तो उनके पास पैसा नहीं है और उतना ज़मीन भी नहीं है कि अपने आप को यहाँ पर बचा पाएँ। और इसीलिए उन गरीब देशों को मदद किया जाए, उनको यहाँ पर बताया जाए कि किस तरीके से आप क्लाइमेट चेंज से निपट सकते हैं, कौन सी टेक्नोलॉजीज का इस्तेमाल कर सकते हैं, कोयला जलाने के बजाय जो सोलर एनर्जी है, विंड एनर्जी है, उसको कैसे अपनाया जाए। लेकिन उन, उसके लिए उनको फंड देना पड़ेगा, पैसा देना पड़ेगा, और वही फंड बेसिकली बनाया गया, आप एक प्रकार से कह रहे हैं। और जैसा मैंने कह रहा था कि यहाँ पर दो दिन के लिए एक्सटेंड किया गया था, फाइनली जाकर एक सेशन रखा गया ताकि जितने भी देश हैं वो एक साथ एकत्रित हों और यहाँ पर ये जो एग्रीमेंट है उसको अपना लें। अब देखिए एग्रीमेंट क्या हुआ है। एग्रीमेंट ये हुआ है COP27 में कि यहाँ पर एक फंड बनाया जाएगा और इस फंड का नाम क्या है, loss and damage fund. तो ये आपके एग्जाम पर्सपेक्टिव से बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है। Loss and damage fund recently news में था, ये क्या क्या हुआ था, किस चीज से रिलेटेड है, तो ध्यान रखिएगा। COP27 में यहां पर जो Historic Deal अचीव की गई है उसी के तहत ये फंड बनाया गया। अब इस फंड से क्या होगा कि जो डेवलपिंग कंट्रीज हैं, जिसमें भारत भी शामिल है, भारत भी डेवलपिंग कंट्रीज हैं, हमें भी टेक्नोलॉजी चाहिए, जो यूके है, जो, जो यूएसए है, यूरोप के इतने सारे विकसित देश हैं, उन्होंने कई दशकों तक बहुत सारा ग्रीन हाउस गैस रिलीज किया है, अपने आप को तो विकसित बना लिया है, पर कैपिटा इनकम तो बढ़ा लिया है, लेकिन उसका बुरा असर किसके ऊपर हुआ है, डेवलपिंग कंट्रीज पर हुआ है, अफ्रीकन देशों पर हुआ है, छोटे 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 आइलैंड देशों पर हुआ है। तो उनको मदद किया जाएगा इस फंड के माध्यम से। लेकिन प्रॉब्लम क्या है, देखो ये चीजें अडॉप्ट तो कर लिया गया कि हम ये जो फंड है loss and damage fund इसको बनाएंगे, लेकिन इस फंड में कौन सा देश कितना पैसा डालेगा, यूके कितना पैसा डालेगा, जर्मनी कितना पैसा डालेगा, यूएसए कितना पैसा डालेगा, अभी इसको लेकर तय नहीं किया गया है। और बताया जा रहा है कि इसके लिए एक ट्रांस ट्रांजिशनल कमेटी बनाई जाएगी जो फाइनली रिकमेंड करेगी कि कौन सा देश कितना पैसा देगा, कौन से देश के पास कितना पैसा जाएगा। वो सारी चीजें अगले साल होने वाला जो COP28 है और वो होगा आपका दुबई में, तो वहां पर इस चीज को अपनाया जाएगा। अभी क्या है, इस साल सिंपली ये बोला गया है कि हम एक इस तरह का फंड यहां पर बना रहे हैं। और इसके साथ साथ मैं आपको यह भी बता दूं, इस समिट के अंदर फिर से बोला गया कि यहां पर जो हमारा ग्लोबल टेम्परेचर है वो नाइनटीन सेंचुरी से आगे बढ़कर 1.5 डिग्री सेल्सियस से ज़्यादा नहीं होने देंगे, क्योंकि ज़्यादातर एक्सपर्ट्स का मानना है कि अगर इससे ज़्यादा हुआ तो मिलियंस ऑफ पीपल यहाँ पर उनके ऊपर एक बहुत ही डिवास्टेटिंग इफेक्ट आएगा। और मोस्ट प्रॉब्ली बोला जा रहा है कि बहुत मुश्किल है 1.5 डिग्री सेल्सियस अचीव करना, बहुत मुश्किल है।
सो लेट्स सी यहाँ पर क्या होता है। लेकिन इसके साथ साथ I am sure कि अगर आप Current Affairs पढ़ रहे हैं और एक दो वर्षों से यूपीएससी की तैयारी कर रहे हैं या फिर नहीं भी कर रहे हैं तो आपको याद होगा कि 100 बिलियन डॉलर की फंड की बात कही गई थी, याद है आपको? ये बेसिकली हुआ था 2009 में। 2009 में जो कॉन्फ्रेंस ऑफ पार्टीज हुआ था उसमें यह बोला गया कि 100 बिलियन डॉलर फंड हर साल यहां पर जुटाया जाएगा 2020 से, 2020 के बाद से 100 बिलियन डॉलर फंड हर साल जुटाए जाएंगे और इसको बांटा जाएगा गरीब देशों में, डेवलपिंग कंट्रीज में, ताकि जो बुरा असर है जो कि उन देशों के ऊपर होता है वो ना हो, उससे निपटने के लिए 100 बिलियन डॉलर का फंड बनाया जाएगा। लेकिन आपको पता है कि ये कभी फुलफिल ही नहीं हो पाया। यहाँ पर आप देख सकते हो हर साल कोशिश की जाती थी कि यहाँ पर फंड को बनाया जाएगा, जुटाया जाएगा, लेकिन आप देख सकते हो हमेशा शॉर्टेज हो जाता था और ये हंड्रेड बिलियन डॉलर कभी अचीव नहीं हो पाया। और इसीलिए मैं आपसे कह रहा हूँ ये जो हंड्रेड बिलियन डॉलर फंड की बात कही गई थी वो एक प्रकार से क्या होगा इसका क्या नहीं होगा अभी के लिए नहीं पता। लेकिन यहां पर अब अब क्वेश्चन ये है कि क्या ये वाला जो फंड बनाया गया है लॉस एंड डैमेज फंड, क्या ये हिस्टोरिक है? देखो जो गरीब देश हैं उनका मानना है कि हाँ बिल्कुल, हमारे कई लंबे समय से जो मांग थी कि हमें फाइनेंशियल कंपनसेशन मिलना चाहिए, क्योंकि सबसे ज़्यादा क्लाइमेट चेंज की वजह से जो विक्टिम्स हैं वो वही होते हैं। जैसे कि फ्लड हुआ, ड्राउट हो गया, सूखा पड़ गया, हीट वेव आ गया, फेमीन आ गया, स्टॉर्म आ गया, मतलब कि जितने भी चीज़ें होती हैं वो ज़्यादातर आपको इन गरीब देशों पर देखने को मिलेगी और उसका बुरा असर देखने को मिलेगा। देखो जो क्लाइमेट चेंज की वजह से डिवास्टेशन तो डेवलप्ड कंट्रीज में भी आता है, लेकिन क्योंकि उनके पास पैसा है, यूरोप के पास पैसा है, तो वो अपने आप को संभाल लेते हैं, लेकिन गरीब देश अपने आप को नहीं संभाल पाते। और कहीं ना कहीं इसी को देखते हुए जो पुअर कंट्रीज हैं, जो कैंपेनर्स हैं, उन्होंने उन, उन, उनके अंदर काफ़ी ज़्यादा एक्साइटमेंट है इस पर्टिकुलर डील को लेकर। इनफैक्ट मैं आपको पाकिस्तान का एग्जांपल बताता हूं। पाकिस्तान जो गया था COP27 में अभी, उन्होंने यहां पर अपना मोटो क्या रखा था, what went on in Pakistan will not stay in Pakistan. ऐसा क्यों? क्योंकि आपको याद होगा अभी रिसेंटली बहुत सारी खबरें आई थी कि पाकिस्तान का वन थर्ड हिस्सा, सोच के देखिए, पाकिस्तान का वन थर्ड हिस्सा डूब चुका था। इतना भयंकर फ्लड आया था वहां पर, इतने लोगों की जानें गई थी। तो आप कह सकते हैं कि यहाँ पर पाकिस्तान जो है वो भी काफ़ी खुश था कि आखिरकार चलो ये फाइनल जो डील है वो हो गया। और इसके अलावा बहुत सारे छोटे छोटे आइलैंड कंट्रीज हैं वो भी इसको लेकर सहमत थे। लेकिन अब क्वेश्चन यहाँ पर यह भी है, क्योंकि हम भारत की बात कर रहे हैं, तो यहाँ पर क्या भारत को इसका फायदा होगा? देखो ये जो loss and damage fund बनाया गया है इससे सबसे ज़्यादा मदद की जाएगी जो वल्नरेबल नेशंस हैं, जहां पर सबसे ज़्यादा फ्लड आता है, जो है जो क्लाइमेट चेंज की वजह से जो नेचुरल डिजास्टर्स आते हैं, उसको ध्यान में रखते हुए यहाँ पर गरीब देशों को सबसे ज़्यादा मदद की जाएगी। लेकिन कहीं ना कहीं इस फंड से भारत को भी मदद किया जाएगा, भारत को भी टेक्नोलॉजी दी जाएगी, पैसा प्रोवाइड किया जाएगा, ताकि हम भी अपने देश के अंदर यहाँ पर जो चीज़ें हैं उसको सुधार सकें। ऑल्दो भारत काफ़ी हद तक चीज़ों में सक्षम है, लेकिन प्रॉब्लम क्या है भारत के लिए कि हमें टेक्नोलॉजी चाहिए सबसे ज़्यादा, ठीक है, ताकि किस तरह से एफिशिएंसी बढ़ा सकते हैं, और कहीं ना कहीं पैसा भी चाहिए। अभी भी सबसे ज़्यादा गरीब अगर हम नंबर की बात करें तो सबसे ज़्यादा गरीब भारत में ही है इस समय। तो क्लाइमेट चेंज अगर आता है, नेचुरल डिजास्टर आता है, तो सबसे ज़्यादा इंपैक्ट आपको भारत के लोगों, इन टर्म्स ऑफ नंबर की अगर हम बात करें, ओवरऑल साइज में अगर आप देखोगे तो भारत का इकोनॉमी बढ़ रहा है, जीडीपी बढ़ रही है, अच्छी बात है, लेकिन पॉपुलेशन इतनी ज़्यादा है देखो कहीं ना कहीं हमें भी यहाँ पर इसकी मदद चाहिए, वो देखना होगा। लेकिन मैं आपको बता दूं कि यूरोपियन यूनियन हो गया, यूनाइटेड स्टेट्स हो गया, उनका बार बार ये आरोप आता है कि जैसे कि चाइना का एग्जाम्पल, कि चाइना आज के डेट में सबसे ज़्यादा पोल्यूट करता है पूरे विश्व भर के अंदर, तो चाइना को भी यहाँ पर डेवलपिंग कंट्रीज माना जाता है। तो क्या यहाँ पर इस फंड के माध्यम से चाइना को भी मदद करनी चाहिए, क्योंकि चाइना के पास आप देखोगे तो बहुत सारा पैसा है, वो अपनी मदद खुद कर सकता है काफी अच्छे से। तो यहाँ पर यूनाइटेड स्टेट्स और यूरोपियन यूनियन जैसे देश का कहना है कि हम चाहते हैं कि ये फंड में चाइना भी कॉन्ट्रीब्यूट करे, चाइना पीछे क्यों हट रहा है। लेकिन चाइना का कहना है कि नहीं, हमने तो अभी पिछले दो तीन दशक से स्टार्ट किया है ग्रीन हाउस गैस रिलीज करना, उसके पहले तो आप ही लोग करते आ रहे थे। तो दोनों तरफ आपको तर्क देखने को मिलेगा और यही चीज है, देखना होगा भारत को यहां पर कितना मिलता है क्या नहीं मिलता है, वो तो अगले साल डिसाइड होगा। लेकिन इसके अलावा भी मैं आपको बता दूं कि COP27 ये जो हुआ है इसमें कुछ और इंपॉर्टेंट चीजें सामने आई हैं, मतलब कुछ और आउटकम्स आए हैं जो पहले वाले समिट के अंदर नहीं आता था। जैसे कि पहली बार एक्सप्लिसिट चैप्टर्स डाला गया है इस साल फूड को, फूड को लेकर, खाने को लेकर, ओशंस को लेकर, फॉरेस्ट को लेकर, मतलब कि कहीं ना कहीं नेचर और क्लाइमेट चेंज का जो लिंक है उसको रिकॉग्नाइज करने की कोशिश की जा रही है ताकि हम बचा सकें नेचर और क्लाइमेट चेंज को। इसके अलावा एक और इंटरेस्टिंग चीज मैं आपको बताता हूं, इस साल डील के अंदर यह बोला गया है कि बहुत सारे ऐसे जियोपॉलिटिकल टेंशंस होते हैं, इश्यूज होते हैं, जैसे कि रशिया इन्वेजन ऑफ यूक्रेन, ठीक है। अब इसकी वजह से क्या हो रहा है कि जियोपॉलिटिक्स अलग चल रही है, तो क्या जियोपॉलिटिक्स की वजह से क्या हमें क्लाइमेट चेंज के ऊपर ध्यान देना नहीं देना चाहिए? ऐसा नहीं, चाहे कोई इन्वेजन कर रहा है, कहीं वॉर हो रहा है, कुछ भी चल रहा है, उससे कोई लेना देना है, वो एक अलग मुद्दा है, और जो क्लाइमेट चेंज है वो अलग मुद्दा है। उन सारे चीज़ों की वजह से जो क्लाइमेट चेंज का मुद्दा है वो पीछे नहीं हटना चाहिए, वो इस बार के समिट के अंदर डाला गया है। और इसके अलावा यहाँ पर जो वाटर रिसोर्सेज को लेकर इंपॉर्टेंस है, उसका प्रोटेक्शन है, वो भी यहाँ पर स्पेसिफिकली डाला गया है। तो लेट्स सी आगे क्या होगा। आगे देखो, अब यही है कि यहाँ पर जो कमेटी बनाई जाएगी जो रिकमेंड करेगी कौन कितना पैसा देगा, किसके पास कितना पैसा जाएगा, वो अब अपनाया जाएगा COP28 में, जो कि दुबई में होगा, ठीक है। अब दुबई आपको पता है यूनाइटेड अरब अमीरेट्स, वहां पर ऑयल गैस हो गया, ऑयल हो गया, सबसे काफी ज्यादा पोल्यूट करते हैं आज के डेट में। मिडिल ईस्ट में आप कंट्रीज, अरब कंट्रीज आप देखोगे तो, तो काफी इंपॉर्टेंट एक डेस्टिनेशन है। अगले साल देखना होगा। आपका क्या मानना है कि क्या ये जो Historic Deal की बात कही जा रही है, क्या ये सही है, क्या और ज़्यादा करना चाहिए क्लाइमेट चेंज को लेकर? लेट्स सी। जाने से पहले एक इंटरेस्टिंग क्वेश्चन क्लाइमेट चेंज से रिलेटेड कार्बन डाइऑक्साइड और इन सब के बारे में है, क्या आप बता सकते हो कौन सा स्टेटमेंट करेक्ट है? इसका राइट आंसर आप सबको पता है मेरे इंस्टाग्राम पर तो मिलेगा ही, वहां पर अगर आप नहीं हो कोई बात नहीं, टेलीग्राम से भी ले सकते हैं इसका सही उत्तर। मैं कई सारे जो एमसीक्यूज हैं वो यहाँ पर स्टोरीज में डालता रहता हूँ। बाकी अगर आपको पीडीएफ चाहिए तो टेलीग्राम पर आइए, अलग अलग सोशल मीडिया पर आप जुड़ पाओगे। और जैसा मैंने बताया यूपीएससी की तैयारी कर सकते हैं by using the code Ankit live, ताकि आपको मैक्सिमम डिस्काउंट मिले। आई होप कि वीडियो आपको पसंद आया होगा। मिलता हूं आपसे next time, till then thank you very much, see you soon.
StudyIQ IAS, अब तैयारी हुई अफोर्डेबल।